नमस्कार दोस्तों, मैं ANGARA LAL। अभी मैं जनपद वाराणसी में हूं और वाराणसी में हमारे साथ देखिए स्टूडियो में मिल गए हैं एक फिल्म के एक्टर, जिनको आप अगर ध्यान से देखेंगे तो बिल्कुल इनको पहचान जाएंगे कि इनको हमने भोजपुरी फिल्मों में देखा है। तो इनसे परिचय जानेंगे और कई ऐसी फिल्में हैं जिसमें ये कभी पुलिस का रोल किए हैं, कभी अ, टपोरी का रोल किए हैं, कभी गुंडा का रोल किए हैं, कभी मतलब फ्रंट रोल में हमेशा करके रहते हैं। तो बड़ा अच्छा लगता है इनका कॉमेडी की तरह जो है उसमें रहते हैं। तो हम बातचीत करेंगे और आज खास इनसे मुलाकात हो गई। बड़े हम मतलब सौभाग्यशाली समझ रहे हैं अपने आप को कि फिल्म के एक्टर से मुलाकात, नहीं तो ऐसे एक्टर तो हमेशा बम्बई में शायद रहते हैं और कहाँ कहाँ पता नहीं टहलते रहते हैं। सर स्वागत है।
मैं फिल्म कलाकार rajkumar gupta आप सभी भोजपुरिया समाज को मतलब प्रणाम करता हूं और आप लोग भी स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए और जहां भी रहिए व्यस्त रहिए।
अच्छा, कहाँ रहते हैं आप लोग फिल्म में?
मैं तो फिल्म में मतलब फिल्म एक्चुअली बम्बई होता है, मुंबई, लेकिन आजकल योगी सरकार जो सुविधा दिए हैं कि यहाँ पर फिल्म लेकर के आइए, सब डी से लेकर के बहुत तमाम सुविधाएं यहाँ के जो होनहार मतलब कलाकार जो हैं वो लोग भी, जो इच्छुक कलाकार हैं वो लोग यहाँ पे बनारस, गोरखपुर, बस्ती, सोनभद्र कहीं पे भी शूटिंग चल रहा है। मैं आप दर्शकों से, आप इच्छुक कलाकारों से ये आग्रह विनम्र मतलब जो भी है आपकी अगर मन की इच्छा है कि मैं फिल्मों में काम करूं तो अब आपको मुंबई जाने की ज़रूरत नहीं है। यहाँ पे तमाम भोजपुरी फिल्में बन रही है, आप लोग भी अपना टैलेंट आजमा सकते हैं। लेकिन आ, लेकिन लेकिन तो कुछ है। <laughs>
चलिए, लेकिन का मतलब कि आपके अंदर वो कला, आपके अंदर वो हुनर होना चाहिए।
हुनर होने के साथ साथ सोर्स भी होना चाहिए, चाहे वो आर्थिक सोर्स हो, चाहे ये अपने मन की बात मैं बता रहा हूँ कि फिल्मों में काम पाना इतना आसान नहीं है। वैसे कहा भी जाता है कि गधे को भी बाप बोलना पड़ता है और हमें लगता है कि हमसे जो भी सीनियर कलाकार हैं और जो भी हैं सबकी मैं इज्जत करता हूं, लेकिन हमें ये लगा आज तक मैंने जितनी भी भोजपुरी फिल्मों में काम किया, गंगा पुत्र, उमरिया कली तोहरे नाम, मर्द तांगे वाला, लागी नहीं छूटे रामा, मतलब जितने भी त, मतलब 300 तक मेरी फिल्में होगी भोजपुरी की, टीवी सीरियल भी किया।
हाँ, सही बात है। इतना फिल्मों में आपने काम कर चुके हैं।
लेकिन मुझे ये लगा कि आ, कुछ बड़ी मछलियां जो बोलते हैं ना, वो छोटी मछलियों को निगल जाती है, वास्तव में सत्य है।
देखिए, इसका मतलब साफ साफ समझ रहे हैं कि जो भोजपुरी फिल्म इंडस्ट्री में या फिर हिंदी फिल्म इंडस्ट्री में जो समस्याएं छोटे एक्टरों के साथ होती है वो शायद इनके साथ भी घटना घटी है, क्योंकि एक्टर बनने का सपना लेकर लोग गांव से शहरों में जाते हैं और उनके साथ बहुत शोषण किया जाता है और तमाम तरह जो है उनके साथ अ, अ, अत्याचार किया जाता है। इसके बाद उनको थोड़ा सा रोल दिया जाता है। लेकिन
नहीं नहीं, ये अत्याचार नहीं है, इसको अत्याचार नहीं कह सकते हैं। इसको क्या है, हमारा टैलेंट भी होना चाहिए। और मैं तो एक ही बात कहना चाहूँगा कि अभिनय ऐसा करिए जैसा जीवन जी रहे हैं और जीवन ऐसा जिए जैसा अभिनय कर रहे हैं। यही मेरे मतलब जो ऋतिक रोशन जी को या करीना कपूर को जो भी सिखाए हुए हैं, जहाँ से लोग आज स्टार बने हैं, उनका ये गुरु मंत्र है कि अभिनय ऐसा करो जैसे जीवन जी रहे हो और जीवन ऐसा जियो जैसे अभिनय कर रहे हो। अब ज़्यादा कुछ मैं क्या,
देखिए इनको जो बैठे हुए हैं आप देखे होंगे शायद किसी फिल्म में इस तरह से इसी हुलिया में बैठ के शायद पुलिस के रूप में रोल किए होंगे। अगर मैं छोटा सा इनका फोटो लगा देता हूं, आप लोग पहचान जाइएगा किस फिल्म में ये काम किए हैं। अच्छा ये बताइए, हिंदी फिल्मों में भी काम किए हैं आप?
हाँ हाँ, हिंदी फिल्मों में भी काम किया हूँ। करीना फिल्म है, बहुत से ऐसे तमाम फिल्में हैं, लेकिन नाम गिना नहीं पाऊँगा, इतनी फिल्में किया हूँ। <laughs>
अच्छा कैसे, आ, कैसे उसमें आप वो जो है चले गए? आप तो गांव से बिलोंग करते हैं, ग्रामीण क्षेत्र से ना?
ग्रामीण क्षेत्र के ही तो स्टार होते हैं। मुंबई में सपना लेकर के जाते हैं, किसी का कुछ है, मतलब कहा नहीं जा सकता है। अपना अपना जो टैलेंट है, हम टैलेंट दिखाने के लिए अब ए, क्या होता है कि सर्व शुरू में आपने पूछा नहीं मुझे कि मेरा स्टार्ट कहाँ से हुआ। मतलब बचपन से ही मैं कॉलेज में, स्कूल में बहुत से प्रतियोगिताओं में पुरस्कार जीता हूँ। बाद में जा कर के मन की इच्छा हुआ, मुंबई में जब गांव से भाग करके ही गया था, तो मन की इच्छा हुई कि चलो कुछ रंगमंच पे करूँ, तो रामलीला में बोला कि भालू बंदर कुछ भी बन जाता था, लेकिन किसी ने कहा मुझसे कि तुम्हारे पास बहुत अच्छा टैलेंट है, तुम राम का भी रोल कर सकते हो, राम का भी अभिनय कर सकते हो। तो मैंने राम जी का वो जो अभिनय याद किया और सोचा कि रंगमंच पे मुझे राम का किरदार करने का मौका मिलता रहेगा, लेकिन राम जी बनना मतलब इतना आसान नहीं रहा मेरे लिए। अब या तो जातिवाद कहिए या तो जो भी हो, जिस कारण से हो, हाँ,
जो भी मतलब समस्याएं जो भी हैं। अच्छा लेकिन हम ये चाहेंगे जो आप इतने फिल्मों में काम कर चुके हैं तो उसमें आपका रोल बहुत जगह जो है कॉमेडी का भी रोल रहा होगा, कई जगह टपोरियों का भी रोल रहा होगा और कई जगह बड़े संस्कारिक भी रोल रहे होंगे। तो थोड़ा सा हम चाहेंगे कि उन सभी रोलों को कहीं कहीं इमोशनल रोल रहा होगा तो वो कैसे ढल जाते हैं, ऐसा मतलब ऐसा आप लोग रोल करते हैं जैसे लगता है कि हकीकत में वो सब हो रहा है। तो थोड़ा हम चाहेंगे कि उस चीज़ को थोड़ा सा दिखाएँ, बताएँ।
किस टाइप का आप रोल देखना चाहेंगे?
जैसे अभी आप, मैंने आपको देखा था पुलिस के भेष में बने हुए थे एक फिल्म में। और देखिए सॉरी,
ये होता है पुलिस की नौकरी। <laughs>
ये पीछे मत जाइएगा, पीछे इसका ये है ना, हाँ पुलिस वाले में।
हाँ, तो जो अक्षरा मैडम जी के साथ में काम किया था मैं, उस फिल्म का नाम था जो अभी आपने देखा वीडियो में, वो प्रतिघात फिल्म का नाम था। तो उस फिल्म का डायलॉग था, पागल हो गल बलू का बबलू अहिरा खून नहीं के कैले, जो भी है। अब <laughs>
अच्छा डायलॉग है देखिए। अच्छा और जो बड़े फेमस फेमस डायलॉग हैं जो बहुत लोग पसंद करते हैं।
पवन जी के साथ किया था जो दारू पीने वाला सीन, इधर से सामने सामने जाने, देखो अरे भाई संभाल लूँगा संभाल लूँगा। <laughs> ये अभी क्या है, दर्शकों के मनोरंजन के हिसाब से हम लोग मतलब जो डायरेक्शन, मतलब डायरेक्टर साहब जो हमें अनुमति देते हैं उस फिल्म के लिए, तो वहीं हम लोग काम करते हैं। बाकी हम लोग इंसान हैं और जिस टाइप का हमें रोल मिलता है, जैसे हम रंगमंच पे भी भगवान राम का किरदार करते हैं तो राम के किरदार में एकदम कैसे हम उन श्री रामचंद्र जी के आदर्श और मतलब एक उनके मार्ग दर मार्ग पे कैसे हम चलें, ये सब हम लोगों को हम लोग मतलब जन समूह को सिखाते हैं।
उसको भी बताइए थोड़ा सा डायलॉग उसको भी थोड़ा सा।
लेकिन लेकिन दुर्भाग्य यही है कि हम अपने दोस्त यारों को नहीं सिखा पाते हैं। अब न तो भाई भाई का प्रेम है, न तो किसी दारू वालों को बोलेंगे कि ये भाई मत पियो, बोलेगा क्यों नहीं पियो। <laughs> बहुत से लोग हैं ऐसे जो मानते ही नहीं हैं। और हमारे मतलब रामायण जो है, रामलीला जो है, सबसे अच्छा मुझे रामलीला ही अच्छा लगता है। अब मैं मुंबई के रामलीला में जितने भी बड़े बड़े दशहरे होते हैं वहाँ पे कहीं ना कहीं राम बनता हूँ। वैसे दुर्भाग्य है कि कहीं कहीं पर जातिवाद करते हैं लोग कि एक गुप्ता समाज का हो करके आप श्री राम का रोल मत करिए, लेकिन मैं जानता हूँ कि मैं क्या गलत कर रहा हूँ क्या सही। बस प्रभु का मैं लोगों तक, जन मानस तक, लोगों तक पहुँचाने का काम करता हूँ। प्रभु श्री रामचंद्र जी के आदर्श को, आदर्श का प्रचार प्रसार करता हूँ।
चलिए देखिए जी, तो हम चाहेंगे कि प्रभु राम श्री राम जी का थोड़ा सा एक दो डायलॉग तो बोलिए जो कि आप याद किए होंगे।
जरूर। हनु जैसे कि रावण का संवाद है, भक्त और ज्ञानी में यही अंतर होता है रावण। भक्त अनपढ़ हो, मूर्ख हो, परंतु वो हृदय का सच्चा और मन का सरल होता है। किंतु ज्ञानी तुझ जैसा दुष्ट भी हो सकता है, जिसके हृदय में अधर्म और कपट होता है, उसकी अवस्था तुम्हारे जैसी होती है। जिसे लंका के स्वर्ण सिंहासन पर बैठकर भी जीवन भर अपूर्णता का कांटा चुभता रहा। रावण, तुझे और क्या चाहिए था? स्वर्ग का राजा बनना चाहता था। हे रावण, इस समय तुम्हारे हृदय में केवल अशांति, चिंता और तड़प रह गई है, क्योंकि तुम्हारे जैसे हर दुराचारी को इस समय इस बात का आभास हो जाता है कि उसका अंत समय आ चुका है। तब वो घायल सांप की भांति सुरक्षा की व्हील ढूंढते फिरता है, परंतु उसे सुरक्षा कहीं नहीं मिलती। रावण, यही अवस्था इस समय तुम्हारे हो गई है। तुम्हारे पाप कर्मों ने तुम्हारे मन की शांति को छीन लिया है रावण, और तुम उन पाप भरे विषैले कांटों की चुभन को छुपाने के लिए आज बड़ी बड़ी डींगे हाँक रहा है। रावण, मैं जानता हूँ जिसे तेरा मन भी नहीं मानता। तू जानता है रावण कि मैं अधर्म के मार्ग पे चल रहा हूँ, फिर भी तू <laughs> रावण कितना संवाद सुनाऊं।
ये <laughs> बहुत ज़्यादा बहुत अच्छा लगा और ये तो थोड़ा संस्कार वाला था। अच्छा, इमोशनल वाला रोल आप कभी किए हैं क्या? वो थोड़ा सा हम चाहेंगे।
बहुत इमोशनल किया हूँ।
जैसे एक आध तो बताइए।
अब रामलीला में तो इमोशनल भी होता है।
नहीं नहीं, फिल्मों में जो फिल्मों में आपने जो किया है वो वाला इमोशनल जो रो देते हैं फिल्मों में, कैसे एक्टिंग उतारते हैं आप लोग?
अभी अभी मैं सरस्वती फिल्म किया हूँ, तो उसमें कुणाल जी जो बैरी कंगना के हीरो थे उनके साथ में मैं किया कि अपनी गरीब बिटिया को मैं कैसे पढ़ाऊँ। मतलब <laughs> अभी फिल्म का जो डायलॉग है वो हम व्यक्त नहीं कर सकते। उससे वो द्रवित होकर के मेरी बेटी के पढ़ाई के लिए बीएड करने के लिए, मतलब कहते हैं कुणाल जी की बेटी पढ़ाओ बेटी बचाओ, और कुणाल जी ये कहते हैं कि तुम्हारी बेटी अगर तुम नहीं बीएड पढ़ा सकते हो तो मैं पढ़ाऊँगा। और यही जो हमारी फिल्मों का डायलॉग है वो आप फिल्म सरस्वती में सुनिएगा और देखिएगा बी फोर you channel पे।
देखिए आप टीवी पे भी देखेंगे इनको जो है अक्सर करके बहुत से ऐसे शॉर्ट मूवी चलाई जाती है टीवी में, अक्सर करके देखे होंगे तो जिसमें इनका अक्सर करके रोल आता रहता है, कभी अक्षरा सिंह के साथ, कभी pawan singh के साथ, कभी खेसारी के साथ भी रहा होगा। और
ज्वाला फिल्म है, बहुत सी फिल्म है खेसारी लाल जी के साथ। कोई ऐसा स्टार नहीं है जिसके मैं फिल्म में काम नहीं किया हूँ। लेकिन कभी-कभी क्या होता है दर्शक महोदय जी, कभी-कभी मेरा मोछ रहता है, कभी-कभी नहीं रहता है, कभी-कभी नकली मोछ, कभी-कभी सर से बाल गायब, तो मैं अपने आप को नहीं पहचान पाता हूँ।
अच्छा, ये अचानक कैसे ऐसे अचानक कैसे बदल जाता है? जैसे अभी फिल्म में करेंगे तो मोछ गायब रहेगी, अभी ओरिजिनल मोछ दिख रहा है।
नहीं, कहानी की मांग होती है और कहानी में मैं खरा उतरूँ, फिट बैठूँ, और ये दर्शकों का प्यार है, आशीर्वाद है। मैं चाहता हूँ कि आप मेरे भोजपुरी फिल्मों को आप लोग देखें और सराहें और मुझे आशीर्वाद दीजिए। अब ज़्यादा कुछ बोलूँगा तो आपका चैनल भर जाएगा।
कोई बात नहीं, भर जाएगा, चलेगा।
<laughs>
लेकिन हमको एक चीज़ ये बता दीजिए आखिरी में कि बहुत ऐसे स्टार जो कि फिल्मों में काम करके कहाँ से कहाँ चले गए, और आपको मैं देख रहा हूँ बिल्कुल सरल स्वभाव में, बिल्कुल साधारण ड्रेस में, मतलब आप इधर बगल से गुजरेंगे, हजारों के बीच में भी बैठेंगे, लेकिन कोई आपको पहचान नहीं पाएगा कि आप फिल्म में फ्रंट रोल पे आप ये एक्टिंग किए हैं और आप वही हैं, पहचान नहीं पाएंगे लोग।
क्या बताऊँ मैं, ये सब तो, अ, शायद मुझे अपने घर के ही लोग मुझे नहीं पहचानते हैं। कभी-कभी फो-, पूछता हूँ, वो लोग पूछते हैं कि भैया कौन सा फिल्म करत हुआ, और जबकि देखते नहीं हैं। और बहुत से ऐसे दर्शक हैं जो कहाँ-कहाँ से मुझे फेसबुक के माध्यम से कहाँ-कहाँ से फ़ोन आता है कि भैया आपको इस चैनल पे देख रहा हूँ। तो ये कहा नहीं जा सकता है, किसी दर्शक की पसंद होती है, किसी दर्शक की नहीं पसंद होती है। कोई कोई लोग मुझे बहुत दिनों से पहचान रहा है और, और जो, अ, सम्मान देना चाहिए वो देते हैं, और बहुत से लोग सम्मान नहीं दे पाते हैं, तो इसके मैं परवाह नहीं करता हूँ। बस दर्शक महोदय से निवेदन करूँगा कि आप लोग हमारी फिल्में ज़रूर देखिए, और हम तो यही चाहेंगे कि फिल्म बनाते हैं हम इसीलिए हैं।
हम, हम, हम वो जानना चाहते थे कि आपके जो पहचानने में लोग पहचान नहीं पाते हैं, पास से गुजरते हैं और आपको पहचान नहीं पाते हैं लोग, इतना साधारण में क्यों रहते हैं? क्योंकि बहुत लोग जो फिल्मों में काम करते हैं और फिल्म इंडस्ट्री में जो चले जाते हैं उनके पास पैसा हो जाता है, गाड़ी हो जाता है, सब कुछ इतना वीआईपी चलते हैं कि लोग मिलने के लिए तरसते हैं, और आपसे तो हमको लगता है कि मिलने की जरूरत नहीं है, ऐसे ही मिल जाता है।
नहीं नहीं, हमारा स्वभाव ही है कि हमारे पास अगर धन भी आ जाए ना तो हम अपना स्वभाव हम जानते हैं कि हम क्या थे और अब क्या हैं और क्या रहेंगे। हमारा ये स्वभाव ही है कि हम हर किसी से मिलना चाहते हैं, बशर्ते कोई मिलने वाला रहना चाहिए।
देखिए, अ, अच्छा, उसमें आप लोग फिल्में में काम करते हैं तो उसमें कैसे मिलता है आप लोग को पैसा वैसा कैसे मिलता है उसमें?
पैसा सबका अलग-अलग है ना, किसी का पचास लाख मिलता होगा, कोई पाँच हज़ार दो हज़ार में काम करता होगा।
तो हाँ, कोई फिक्स नहीं है, कोई किसी के बारे में नहीं बता सकता है।
फिक्स मतलब रहता है उनका।
ये रोज़ कुआं खोदना रोज़ पानी पीने जैसा है।
मतलब ये भी एक तरह से डेली काम ही है कि डेली मजदूरी करिए और खाइए पिए।
हाँ। हाँ, जिसका जैसा लक है और जिसका जैसा भाग्य है और मतलब
लेकिन बड़ा अच्छा लगता होगा उस लाइन के बाद लोग मिलते होंगे, पहचानते होंगे, बोलते होंगे आपको मैंने देखा और आप
नहीं, अच्छा लगता है, तभी तो मैं आज फिल्मों से जुड़ा हुआ हूँ। लोग ये कहते हैं कि आपको इस फिल्म में देखा, आपका अभिनय अच्छा रहा, तो बहुत अच्छा लगता है मुझे। मैं अपनी मन की खुशी के लिए मैं फिल्म करता हूँ, बाकी कुछ है नहीं।
अच्छा कभी गीत उत भी तो गुनगुनाते होंगे सर एक आध एक दो चाहेंगे गुनगुनाना एक दो जो आपकी फेवरेट हो।
बहुत, मैं तो गीत गाता हूँ। क्या बाप कहे तू पागल हुए, उनकर बात न मनली, हित मित सभे कहे पगला, फिर भी हम न समझली। जब मेहरी ठोकर मरलस, फिर भी हम नहीं सुधरली, जब मेहरी ठोकर मरलस। गाना मंच पे बहुत गाता हूँ, लेकिन क्या
बहुत बहुत अच्छा लगा गाना, इतना अच्छा लग रहा है कि अब मैं सुनूंगा एक दो गाना, भले वीडियो लंबा हो जाए, <laughs> अब एक दो गाना सुनूंगा। और इस गाने को सुनने के बाद मुझे ये लग रहा है कि बिल्कुल ये आपसे ज़िंदगी से जुड़ा हुआ गाना आप गाए हैं लग रहा है।
जो भी है,
हम चाहेंगे उसको ओपनली थोड़ा सा कर दीजिए।
जिंदगी से जुड़ाव तो है ही है। एक लड़की को बड़ा ससुराल में तकलीफ हुआ तो नैहर में दुख सुनाती है। पापा मेरे वारंट ऑफिसर, भैया मेरे डॉक्टर, जीजा मेरे इंजीनियर, फुआ फूफा मास्टर, हमर किस्मत फूटल दैया, सैया बम्बैया ढोंगी, हमर किस्मत फूटल दैया।
वाह, बहुत ही प्यारा गीत।
बहुत कुछ है, लेकिन इस
ये ये गीत किसी का है या खुद का है सर?
ये मेरे जीवन की सच्ची कहानी है और मंच पे गाता हूँ तो लोग उसे व्यंग्यात्मक में गाता हूँ, लेकिन है मेरे जीवन की सच्चाई।
अब अब मैं आपको छोड़ूंगा नहीं, अब मैं आपको छोड़ूंगा नहीं, अब मैं उस चीज़ को ओपन ही करूंगा कि आप फिल्म लाइन में कैसे आए और आपके जीवन से जुड़ी कहानी हम जानना चाहेंगे कि आपके परिवार में कौन लोग हैं, आप कहाँ रहते हैं, क्या करते हैं। अब क्या करने को तो सब लोग जान ही रहे हैं कि आप फिल्म इंडस्ट्री में काम करते हैं, लेकिन आपके परिवार में कौन-कौन लोग हैं और आप ये जो गीत अभी सुनाए हैं क्या खुद आपने लिखा है? अगर लिखा है तो इस गीत को पूरा सुनाएंगे आप।
नहीं, मैं तो खुद ही लिखता हूँ गीत। अभी गीत लिखा हूँ, अभी अपने सच न्यूज़ जागो जो चैनल से हमारा इंटरव्यू ले रहे हैं, उनके चैनल पर भी मैं एक गीत डाला हूँ। ये भी हमारे जीवन से जुड़ा हुआ है। हमारे पिताजी मतलब अब नहीं रहे इस दुनिया में, आ, वो गीत उनके ही है और कैसे अपने बेटे को खदेड़ते हैं, एक व्यंग्यात्मक है, मंच पे गाता हूँ।
तो सर अपनी इतिहास बताइए सर, अब हम मैं चाहूँगा।
जोरे कमाए अब तू बम्बई नगरिया, काहे डुबावत बाड़े हमरो पगड़िया, जोरे कमाए अब तू बम्बई नगरिया। अगर इस गीत को सुनना चाहते हैं तो सच न्यूज़ जागो चैनल है, उस पर मैं गीत गा चुका हूँ।
अब मैं।